कोरोना के इस महामारी के समय में कहीं महामारी बाहर में चलती है और कहीं महामारी घर में भी चलती होती है। कहीं कोरोना की इफेक्ट होती है और कहीं पर अपने विचारों की इफेक्ट होती है। कहीं पर मैं राइट, आप रॉन्ग, और कहीं पर તમે ભલે સાચા હો પણ હું તો આમ જ કરીશ। होता है ऐसा? और ऐसा जब होता है तब कहीं ना कहीं मन अशांत होता है। साधक वो होता है, श्रावक वो होता है, उपासक वो होता है, अशांत मन को समझ से शांत करे, अशांत मन को समझ से शांत करे। अब मनो कि केतन भाई दोषी अभी कार चलाते चलाते सुन रहे हैं। अब होता क्या है मालूम है? उनका सुनना राइट भी हो सकता है, लेकिन हो भी सकता है कि वो सरकार के रूल्स तोड़ते हो तो रॉन्ग भी हो सकता है, क्योंकि सरकार का आदेश है कि कार चलाते वक्त आपको मोबाइल यूज नहीं करना है। लेकिन वो शायद ऐसा भी कह सकते हैं कि मैं जब चलाता हूं तब सुनता नहीं हूं, जब मैं सुनता हूं ना तब चलाता नहीं हूं। तो इसको कहा जाता है नई। नई की व्याख्या है अलग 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 दृष्टिकोण। नई की व्याख्या अलग अलग दृष्टिकोण। हमने कल आपको एक समझाया था सब्जेक्ट निक्षेप और उपक्रम, निक्षेप, नई और प्रमाण, ये चार शब्द आते हैं अनुयोग के। उपक्रम, निक्षेप, नई और प्रमाण, ये चार शब्द आते हैं अनुयोग के। अनुयोग उसे कहा जाता है किसी भी सब्जेक्ट को सम्यक रूप से समझना। और सम्यक रूप से जब हमें उसे समझना है तो भगवान ने कहा चार द्वार हैं इस समझ नाम की नगरी के, चार द्वार हैं।
इस समझ नाम की नगरी के चार द्वार हैं, चारों ही द्वार से इस समझ में प्रवेश किया जा सकता है। उपक्रम से, निक्षेप से, नई से और प्रमाण से। उपक्रम में क्या होता है? सब्जेक्ट को समझने की तैयारी करना, निक्षेप में उस सब्जेक्ट में प्रवेश करना, नए में सब्जेक्ट में प्रवेश करके उसके दृष्टिकोण को प्रकट करना और प्रमाण में उसके पूर्ण सत्य को प्रकट करना होता है। देवानुप्रियो, हम शायद बहुत सालों से परमात्मा के फॉलोअर्स हैं, लेकिन हमने कभी परमात्मा की बातों को, परमात्मा की वाणी को, परमात्मा के दृष्टिकोण को, परमात्मा के शास्त्रों को, परमात्मा की समझ को डिटेल में समझने का प्रयत्न ही नहीं किया। नहीं, नहीं का अर्थ होता है दृष्टिकोण, पॉइंट ऑफ व्यू। नई शब्द की व्याख्या है कि मेरा दृष्टिकोण, सबका दृष्टिकोण नहीं, मेरा दृष्टिकोण, इसे कहा जाता है नए। उसका दृष्टिकोण वो उसका दृष्टिकोण है और मेरा दृष्टिकोण वो मेरा दृष्टिकोण है। किसी भी सब्जेक्ट को समझने के लिए सबके अलग-अलग एंगल होते हैं, सबके अलग-अलग व्यू होते हैं, सबकी अलग-अलग दृष्टि होती है और इन सभी दृष्टियों को, इन सभी दृष्टियों को अलग-अलग प्रकार से भेद किए गए हैं। कोई ओवरऑल व्यू देखता है और कोई डिटेल में जाता है। कोई आपको पूछता है कहाँ रहते हो, तो आपने कहा जब आप अमेरिका में हो ना, तब आपने जवाब दिया कि मैं भारत में रहता हूं। लेकिन जब आप भारत में है ना, तो आपने कहा कि नहीं मैं तो अहमदाबाद में रहता हूं। आपने और पूछा कि अहमदाबाद में, तो कि अहमदाबाद में मैं बराबर नारायणपुरा में रहता हूं, नारायणपुरा में तो मैं स्थानकवासी सोसाइटी में रहता हूं। तो ये हो गया एक अलग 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 कहने का व्यू। तो सभी के कहने की बातें अपने अपने व्यू से राइट हो सकती है। तो भगवान ने कहा कि ये जो व्यू है, अलग अलग दृष्टिकोण है, इसको हमें समझना पड़ेगा। और ये इसलिए समझना पड़ेगा कि हम किसी को गलत माने नहीं और हम खुद गलत माने नहीं। किसी भी सब्जेक्ट को जब समझने के लिए हम उसके अंदर में निक्षेप के द्वारा प्रवेश करते हैं, तब हमारे अंदर में अलग-अलग प्रकार की दृष्टि प्रकट होती है। और वो दृष्टि कभी होती व्यवहार दृष्टि, और वो होती कभी निश्चय दृष्टि, वो होती कभी नैगम नय की दृष्टि, वो होती कभी संभिरूढ़ नय की दृष्टि। तो भगवान ने सबके अलग-अलग, भगवान ने कहा लोक में हजारों लाखों जीव हैं और सभी जीव की आत्मा समान होते हुए भी सभी का मन समान नहीं है।
देखो, मैंने आपको एक जबरदस्त पॉइंट दिया है। सभी की आत्मा समान होते हुए भी सभी का मन समान नहीं है, क्योंकि आत्मा की दृष्टि से सभी आत्मा प्योर है, लेकिन जब आत्मा मन वचन काया के साथ होती है ना, तब आत्मा प्योर नहीं होती, इसलिए मन वचन काया के साथ में होती है। और जब मन वचन काया के साथ में होती है तब सबकी आत्मा किसी की ज्यादा अशुद्धि होती है, किसी की कम अशुद्धि होती है, किसी की बहुत कम अशुद्धि होती है, किसी की बहुत ज्यादा अशुद्धि होती है। और जिस प्रकार की आत्मा की अशुद्धि होती है उसी प्रकार से उसके मन भी अलग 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 प्रकार के होते हैं। और जिस प्रकार के मन होते उसी प्रकार की विचारधारा होती है, उसी प्रकार के व्यू होते, उसी प्रकार से व्यू ऑफ एंगल होते हैं। इसीलिए मुझे जीना जब सबके साथ में है, जीना जब सबके साथ में है, तो मुझे सबको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम जिसके साथ में रहते हैं उसे समझते नहीं है ना, तो प्रॉब्लम सिर्फ उसको नहीं होता, हमको भी होता है, हमको नहीं होता उसको भी होता है। और जिसके साथ हम रहते हैं, संजय भाई यदि पास में बैठे उसको समझ ले तो ट्विन टावर में बैठे बैठे उसको प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन जब साथ में जिसके साथ में बैठे उसको नहीं समझेंगे तो फिर क्या होगा? तो फिर इतनी ऊंचाई पर रहते हुए भी, इतनी सुख सुविधा में रहते हुए भी असमाधि हो सकती है। और इसलिए मैंने मेरे Gurudev तप सम्राट के साथ हाथ जोड़ा ना, तो उनके पास जो भी ज्ञान शक्ति थी, जो भी ज्ञान लब्धि, जो भी ज्ञान की आराधना थी, वो हमारे अंदर में प्रवेश कर दी। उसके बाद में हमें कभी किसी पुस्तक को पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी। हम आपको भी यही दृष्टिकोण देते हैं कि सिर्फ हाथ नहीं, हार्ट को जोड़ना पड़ेगा। और जब हार्ट को जोड़ लेते तब ऐसे दृष्टिकोण प्रकट हो जाते हैं, ऐसा ज्ञान प्रकट हो जाता है, ऐसे भाव प्रकट हो जाते हैं कि हम संसार की हर समस्या का समाधान ले पाते हैं। प्रभु महावीर को किसी ने पूछा कि धर्म का फल क्या होता है? प्रभु महावीर ने कहा, संयम से समाधि प्राप्ति होती है, धर्म से समाधि की प्राप्ति होती है। और जिस कार्य से समाधि की प्राप्ति हो, हमारे अंदर की आधि व्याधि और उपाधि उपशांत हो जाए और हमारे मन वचन काया के योग उपशांत हो जाए और हम समाधि भाव में, आत्म भाव में आ जाए, इसी को धर्म का फल कहा है। और इसलिए भगवान ने कहा पढ़मम नाणम तो दया, पहले आप ज्ञान को प्राप्त करो, अपने आप ही आपका आचरण सुधर जाएगा। और ये ज्ञान की प्राप्ति का जो सब्जेक्ट है, हम ज्ञान को जब प्राप्त करें तो उस ज्ञान को किस तरह से पचाएं, उस ज्ञान को किस तरह से अप्लाई कर पाए, उस ज्ञान को डे टू डे लाइफ में किस प्रकार से अप्लाई कर पाए, ये समझना बहुत जरूरी है। और इसीलिए हमें नई को समझना जरूरी है। नई की व्याख्या है सबके दृष्टिकोण। मानो कि आप चार लोग बैठे हैं और इस महामारी के समय में चर्चा कर रहे हैं। किसी ने कहा क्या फायदा, इतने सारे केस बढ़ रहे हैं तो लॉकडाउन करने का क्या फायदा हुआ। उसी समय दूसरे ने कहा कि लॉकडाउन था ना, इसलिए केस अभी भी बहुत लिमिट में बढ़ रहे हैं। यदि लॉकडाउन नहीं होता ना तो, तो आज तक में लाखों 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 लोग संक्रमित हो जाते। अब एक ने कहा कि लॉकडाउन से क्या फायदा, केस तो बढ़ रहे हैं। अब दूसरे ने कहा, अब दोनों के बीच में नहीं नहीं तू गलत है, ऐसा हुआ, एक कहेगा नहीं नहीं मैं राइट हूं, ऐसा है। अब दोनों के बीच में क्या हो सकता है, पर दोनों ही अपने अपने दृष्टिकोण से क्या होते हैं, राइट हो सकते हैं। दोनों ही अपने अपने दृष्टिकोण से राइट हो सकते हैं। इसीलिए Bhagwan Mahavir ने कहा, गुजराती में ज शब्द वापरवो, हिंदी में ऐसा ही है, ऐसा शब्द उपयोग करना, इसको भगवान ने कहा मिथ्यात्व का कारण हो सकता है। ऐसा ही है, आम जज से नो। भगवान ने कहा इट्स पॉसिबल, इट्स पॉसिबल. हो सकता है कि लॉकडाउन के कारण केस अभी बहुत कम बढ़े हैं, और हो भी सकता है कि लॉकडाउन था फिर भी इतने सारे केस बढ़ गए। मैं जब मेरी बात को बता रहा हूं कि ऐसा हो सकता है, तो भगवान ने कहा ऐसा हो सकता है कहने वाला नई को व्यक्त करता है। ऐसा ही है ऐसा कहने वाला असत्य को प्रकट करता है। नई में अपने दृष्टिकोण को प्रकट करना है, लेकिन दूसरों के दृष्टिकोण का अस्वीकार नहीं करना है। खुद के और दूसरे के दृष्टिकोण का इसे भगवान ने नहीं कहा है। और खुद के दृष्टिकोण का स्वीकार करते हुए खुद के दृष्टिकोण को ही राइट मानना और दूसरों के दृष्टिकोण को रॉन्ग मानना, इससे भगवान ने नई आभास कहा है। थोड़ा डिटेल जाना, थोड़ा सा आपकी समझ में, क्योंकि इतने सालों में कभी ये समझा नहीं है, तो थोड़ा सा शायद आपको समझने में देर लगेगी, लेकिन समझना बहुत जरूरी है। मैं जब मेरी बात को रखता हूं तब मुझे कभी भी, तब मुझे कभी भी गुजराती में ज शब्द का उपयोग नहीं करना है, और हिंदी में ऐसा ही है, ऐसा वर्ड का उपयोग नहीं करना। ऐसा हो सकता है, આવું લાગે છે, આમ હોઈ શકે છે, આવું થઈ રહ્યું છે, આવું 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 મને ફીલ થઈ રહ્યું છે, આમ આમ લાગી રહ્યું છે, આમ છે, આમ કે આમ જ છે। भगवान का जैसे ही आपने આમ જ છે, तो એનો मीनिंग के मानो के मानो कि कोई कहता है कि नहीं ये मेरी वाइफ ही है, तो आपकी वाइफ ही है, राइट, आपकी वाइफ है, लेकिन वो किसी की बेटी भी है, वो किसी की बेटी भी है, किसी की मदर भी है, वो किसी की सेठानी भी हो सकती है और किसी की सिस्टर भी हो सकती है। नहीं, वो वाइफ ही है। अरे वो वाइफ ही है, वो तेरे लिए वाइफ ही है, लेकिन दूसरों के लिए देखो समझने की बात है ये। भगवान ने कहा नई को समझ जाता है ना, वो किसी को नड़ता नहीं है। जो नई को समझ जाता है ना, वो कभी किसी के साथ प्रॉब्लम ज्यादा नहीं खड़ा करता। और किसी के साथ प्रॉब्लम हो भी गया ना, तो तुरंत ही थोड़ी देर में शांत हो जाता है। मैंने आपको कहा कि श्रावक उसी को कहा जाता है, साधक उसी को कहा जाता है, उपासक उसी को कहा जाता है, परिउपासक उसी को कहा जाता है। वो किसी भी समस्या को कभी लंबी नहीं करता, वो किसी भी प्रॉब्लम को कभी लंबा नहीं करता, किसी भी समस्या को वो कभी लॉन्ग टाइम तक नहीं चलाता है। तुरंत ही वो अलग-अलग नई से, अलग-अलग प्रकार से नई से वस्तु को समझने का प्रयत्न करता है। और जो अलग-अलग नई से वस्तु को समझने का, स्थिति को समझने का प्रयत्न करता है, उसको समझ ही समाधान दे देती है। याद रखना, इस जगत में कोई वस्तु, कोई व्यक्ति जितनी समाधि नहीं दे पाते, उससे भी ज्यादा खुद की समझ ही खुद को समाधि दे पाते हैं, खुद की समझ ही खुद को समाधान दे पाती है। और इसलिए આપણે એમ કહીએ કે સમજુ માણસ હોય ને એને સમાધિ વધારે હોય।
समझदार व्यक्ति प्रॉब्लम का सॉल्यूशन फास्ट लाता है। समझदार व्यक्ति को अपनी समझ के कारण वो खुद को भी समझ पाता है और सामने वाले को भी समझ पाता है। मानो कि किसी को बुखार आया और उसको 99 डिग्री थी, अब उसमें से 100 हुआ, अब उसमें से धीरे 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 2 बुखार हो गया। और किसी ने पूछा, और किसी ने पूछा बुखार आज 2 बुखार हो गया है, बहुत प्रॉब्लम है। थोड़ी देर के बाद वापस 3 हो गया, 4 हो गया। अब तो उसको, उसको बहुत सारी मेडिसिन दी, बहुत कुछ किया। अब धीरे धीरे वापस 4 में से 3 हो गया, 3 में से 2 हो गया। अब उसको वापस पूछा गया कितना बुखार? अब 2 बुखार है। पहले 2 बुखार है, अब 2 बुखार है। हेलो, फीवर तो, फीवर तो 2 ही है, लेकिन दोनों में दृष्टिकोण क्या हो गए? दोनों में दृष्टिकोण दोनों में बदल जाते हैं। मुझे आपको यही कहना है कि सामने वाले का बुखार आप उतरता हुआ भी देख सकते हो और चढ़ता हुआ भी देख सकते हो। हेलो દિલીપભાઈ, શું મિસિસનો બુખાર એટલે મિસિસનું મગજ ક્યારેક ગરમ હોય ને, ક્યારેક હોય, બહુ રેગ્યુલરમાં ન હોય પણ ક્યારેક હોય, તો શું કરવાનું? આપણે ચડતો તાવ જોવાનો કે ઉતરતો તાવ જોવાનો? આપણે હંમેશા ઉતરતો તાવ જોઈએ ને તો આપણા આખા ભાવ બદલાઈ જાય, અને ચડતો તાવ જોઈએ ને તો આપણા ભાવ આખા બદલાઈ જશે. अभी एक दिन ऐसा हुआ कि मैंने किसी संत को कोई प्रेरणा दी कि ऐसा आपको करना है। अब उस संत को वो नहीं रुचता था, तो उसे लगा कि नहीं ये मुझे ऐसा करना पड़ रहा है। लेकिन फिर उसने ये सोचा कि नहीं ये समय कोरोना का है तो ये समय में ऐसा ही करना जरूरी है। तो फिर वो अपने आप में क्या हो गए, धीरे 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 धीरे। तो मुझे ये कहना है तो हम जब समझ का विकास कर लेते हैं ना, तब अपने आप में ही समाधि बढ़ जाती है। और इसीलिए भगवान ने कहा कि समझ का विकास करने के लिए नई के सब्जेक्ट को डिटेल से समझना जरूरी है। मैं तो आपको ओवरऑल बता रहा हूं। भगवान ने कहा दो नहीं होते हैं, एक निश्चय नहीं और एक व्यवहार नहीं। जो एंड को देखता है वो निश्चय नहीं होता है, और जो आज को देखता है वो व्यवहार नहीं होता है। किसी ने कहा कि मेरे सामने भगवान है, आप तो भगवान हैं, तो मैं समझ रहा हूं कि यश बरोबर है, यश भगवान है, अपूर्वा यश भगवान है। तो कि क्यों? तो कि आज उससे परमात्मा के वचनों को सुनने के भाव हो रहे, कल उसे सम्यक दर्शन प्रकट हो जाएगा, उसकी आत्मा विशुद्ध हो जाएगी। अगले जन्म में हो सकता है कि वो सभी कर्मों को क्षय कर दे, और सभी कर्मों को क्षय कर दे तो वो भगवान हो सकता है। तो कोई कहता है कि नहीं, यश आज अमेरिका में रहता है लेकिन भगवान है, आज संसार में फिर भी भगवान है, वो भोगी है ना फिर भी भगवान है। सही है, क्योंकि निश्चय नहीं से एंड में वो भगवान है। कोई कहता कि नहीं, आज तो वो इतना गलत करता है, वो तो पापी है। तो हाँ पापी है, बरोबर है, वो भी बात सही है, क्योंकि व्यवहार नहीं से व्यवहार आज को देखता है और निश्चय एंड को देखता है। क्या है? व्यवहार आज को देखता है और निश्चय एंड को देखता है। देवानुप्रियो, अब ये दोनों ही दृष्टिकोण हो गए ना। किसी ने कहा कि श्रेणिक महाराजा नरक के नारकी है, भगवान ने कहा सही बात है, नरक में नारकी है। किसी ने कहा नहीं, मैं श्रेणिक को तिखु तो आयणम पयायणम मन्नामी नमनसामी सक्कारिमी सम्माणिमी कर रहा हूं। अरे नरक ना नारकी ने कहा वंदन कराए। अरे मैं उसके, मैं उसके निश्चय नहीं से उसके भविष्य को देख रहा हूं, को तीर्थंकर के पद पर विराजमान होकर हजारों लोगों को उपदेश दे रहे हैं, हजारों लोगों का कल्याण हो रहा है और फिर उसकी आत्मा मोक्ष में पधार रही है। हो सकता है आप उसे आज भी वंदना कर सकते हो, आज भी उसे भाव से वंदन कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आप उसे निश्चय दृष्टि से देख रहे हो। किसी ने कहा कि छिपकली का शरीर बहुत गंदा है, किसी ने कहा कि छिपकली का शरीर बहुत गंदा है, किसी ने कहा मैं छिपकली को अभी प्रणाम कर रहा हूं, पर तो छिपकली को प्रणाम कर रहा है। तो कहने मैं छिपकली के अंदर में रहे हुए उस आत्मा को प्रणाम कर रहा हूं कि जो थोड़े ही बहु पूरे करके शायद मोक्ष में जाने वाला है, और इसलिए उस मोक्षगामी आत्मा को मैं प्रणाम कर रहा हूं। तो बोलो उसका प्रणाम सम्यक होगा कि मिथ्या होगा? उसका प्रणाम सम्यक हो गया। क्यों? क्योंकि उसका दृष्टिकोण निश्चय का दृष्टिकोण है, और जो उसको छिपकली के रूप में देख रहा है उसका दृष्टिकोण व्यवहार दृष्टिकोण है, इसलिए वो भी गलत नहीं है और वो भी गलत नहीं है।
It's possible, it's possible. इसीलिए भगवान ने कहा, जो नई को समझ लेता है ना, उसके हर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। मैंने आपको कल कहा था कि पदार्थ के लिए जो प्रॉब्लम करता है ना, वो पशु होता है। अब देखना, पशु एनिमल क्या करते हैं, मोस्टली सभी पदार्थ के लिए लड़ते हैं। उसको खाने का देते तो खाने का छीनते, और वो उसको नहीं मिला, उसको ज़्यादा मिल गया, उसको लड़ते रहते हैं। अपने एरिया में कोई घुस ना जाए ना, इसलिए वो लड़ते रहते हैं। एनिमल मोस्टली पदार्थ के लिए लड़ते हैं, झगड़ा करते हैं, लेकिन मनुष्य हमेशा के लिए अपने अपने थिंकिंग, अपने अपने विचारों के लिए, अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू के लिए लड़ते नहीं। मैं राइट हूं, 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 फाइट चालू हो जाती है। भगवान ने कहा ये राइट की फाइट को दूर करने के लिए नई को समझना बहुत जरूरी है। ये राइट की फाइट को दूर करने के लिए नई को समझना बहुत जरूरी है।